Namaste Dosto, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या Mobile Se Blogging करके पैसे कमा सकते हैं, क्या Mobile Se Blogging Possible है। काफ़ी सारे कमेंट्स आए, काफ़ी सारे सवाल आए कि भाई Mobile Se Blogging करना पॉसिबल है क्या। तो आज इस वीडियो में इसी के बारे में डिटेल से बताने वाला हूँ, प्रैक्टिकली बताने वाला हूँ कि Mobile Se Blogging Possible है तो कैसे है। लेकिन जी हाँ, लेकिन है, तो इसी लेकिन के बारे में भी बात करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो आप पूरा देखना। और मैं किस blogging की बात कर रहा हूँ, मैं इस blogging की नहीं बात कर रहा हूँ कि हाय दोस्तों आप देख रहे हैं शानदार नज़ारा, इसके बारे में नहीं बात कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ वेबसाइट और blog के बारे में, बी वाला blog, लाइक वी वाला नहीं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें पॉसिबल है तो पॉसिबल है, लेकिन बहुत मशक्क़त करनी पड़ेगी। कभी-कभी फ्रस्ट्रेशन आ सकता है Mobile Se Blogging करते वक्त। बहुत सारे तरीके हैं, आ, उन तरीकों को भी हम जानेंगे प्रैक्टिकली। तो सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस कर दूं कि इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको फ्री वाला तरीका बताऊंगा और साथ में जो पेड वाली blogging होती है उसके लिए भी मैं बताऊंगा। तो फ्री वाले तरीके में ब्लॉगर डॉट कॉम जो सबसे पॉपुलर है, तो ब्लॉगर डॉट कॉम का भी आप कर सकते हैं, उसके लिए एप्लीकेशन है। वर्डप्रेस के लिए भी कर सकते हैं, वर्डप्रेस पे सेल्फ होस्टेड blog उसके लिए भी कर सकते हैं। इन सब पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको blogging का सेटअप करने के लिए, अपने खुद का blog बनाने के लिए आपको एक लैपटॉप या कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ेगी। आप में से बहुत सारे लोगों के पास Laptop Nahi Hai या फिर कंप्यूटर नहीं है, तो वो चाहते हैं कि हमारे पास जो भी फ़ोन है इसी फ़ोन के थ्रू हम blogging करके थोड़ा बहुत पैसा कमा पाएँ। देखो, आप blogging कर सकते हो, लेकिन सेटअप करने के लिए आपको एक लैपटॉप की ज़रूरत पड़ेगी एक से दो दिन के लिए। तो blog सेटअप करने के लिए आप किसी फ्रेंड से मांग लिया आपने एक दिन के लिए, या फिर अपने फ्रेंड के घर पे आप चले गए, या फिर साइबर कैफ़े होता है, साइबर कैफ़े जहाँ पर हम इंटरनेट यूज़ करने के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर जाकर आप अपना blog सेटअप कर सकते हैं। उसके बाद अपने फ़ोन से ही आर्टिकल वगैरह मैनेज कर सकते हैं। तो मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाना चाहूँगा, तो चलिए आइए मोबाइल स्क्रीन पर। जिन लोगों ने अभी तक अपना blog शुरू नहीं किया है या फिर उनको पता नहीं है कि blog शुरू कैसे करते हैं, तो उन लोगों के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है कि आप blog कैसे शुरू कर सकते हैं। ब्लॉगर प्लेटफॉर्म के लिए भी मैंने बताया है, जिनके पास होस्टिंग के लिए भी पैसे नहीं हैं वो ब्लॉगर प्लेटफॉर्म से कैसे शुरू कर सकते हैं, और जिनका, जिनके पास थोड़े बहुत पैसे हैं इन्वेस्ट करने के लिए होस्टिंग में, डोमेन में, तो आप कैसे सेल्फ होस्टेड blog बना सकते हैं वर्डप्रेस के ऊपर, तो उसके लिए भी मैंने पूरा ट्यूटोरियल बनाया हुआ है, प्रैक्टिकली सेटअप करते हुए मैंने दिखाया, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं, नीचे मैंने उसका लिंक दिया हुआ है। तो मैं ये समझ के चल रहा हूँ कि आपने blog बना लिया होगा। Blog बनाने के बाद आपको क्या करना है, आप जाइए प्ले स्टोर में जाइए, प्ले स्टोर में आप सर्च कीजिए ब्लॉगर। यहाँ पर देखिए इसको इंस्टॉल कर लीजिए, ये गूगल की तरफ से है। जो लोग वर्डप्रेस पे करना चाहते हैं वर्डप्रेस का ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। ये इंस्टॉल हो गया है, ब्लॉगर को ओपन करते हैं। यहाँ पर आपको अपने, जो भी आपका गूगल की आईडी है उसके साथ आपको इसमें साइन इन करना है।
यानी कि जिस आईडी के थ्रू आपने अपना ब्लॉगर पे वेबसाइट बनाया है, blog बनाया है, उस आईडी से ही इसमें साइन इन करना है। जैसा कि मैंने बताया था कि ब्लॉगर पर मेरा एक blog है आलतू एंड फालतू, तो उस blog को आप यहाँ से देख सकते हैं और इसका कोई भी आर्टिकल हम चाहें तो एडिट कर सकते हैं या फिर आर्टिकल लिख सकते हैं। आर्टिकल लिखने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं एक पेन का आइकॉन बना हुआ है, यहाँ पर आप यहाँ से अपना आर्टिकल बना सकते हैं। टाइटल में आप अपना टाइटल डालेंगे जो भी आपका blog पोस्ट बनाना है, और यहाँ से अपना पोस्ट आप बना सकते हैं। नीचे से आप देख सकते हैं इमेजेस वगैरह ऐड कर सकते हैं। लेटर को बोल्ड करना है तो बी पे क्लिक करेंगे, इटैलिक करना है आई पे क्लिक करेंगे, अंडरलाइन करना है तो इस पे क्लिक करेंगे। प्लस अगर कोई लिंक देना हो, आ, लिंक देना हो लिंक दे सकते हैं यहाँ से। तो जो हम कंप्यूटर पे करते हैं आर्टिकल लिखने के टाइम पे, वहाँ पर ये सारी चीज़ें हम फ़ोन पर भी कर सकते हैं। थोड़ी सी दिक्कत होगी। एक और तरीका मैं बताना चाहूँगा, आपको जाना है गूगल क्रोम ब्राउज़र में, वहाँ पर ब्लॉगर डॉट कॉम टाइप करना है। अगर आपको पूरा पीसी का आनंद उठाना है, जैसा पीसी पे हम चीज़ों को फील करते हैं, जो पीसी का यूआई होता है, तो हम यहाँ पर भी कर सकते हैं। सिंपली आपको जाना है, यहाँ पर डेस्कटॉप साइट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको देखेंगे डेस्कटॉप वाला पूरा फील आएगा, जैसा आप पीसी में देखते हैं सेम टू सेम यहाँ पर भी दिख रहा है। तो आप मैनेज कर सकते हैं अगर आपने पीसी पर थोड़ा बहुत काम किया होगा तो, ठीक है। सेम इसी तरीके से अगर आपकी वर्डप्रेस पे साइट है, जैसे मेरी साइट है सतीश कुशवाहा डॉट कॉम, तो उसके आगे आपको क्या करना है, डॉट कॉम के बाद लिखना है डब्ल्यू पी डैश एडमिन और उस पर क्लिक करना है, ठीक है। तो वहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में। यहाँ पर देख सकते हैं एकदम पीसी जैसा ओपन हो रहा है। यहाँ पर मैंने लॉगिन कर दिया। लॉगिन करने के बाद पीसी में जैसा वर्डप्रेस मेरा ओपन होता है वैसे ही Mobile Phone में भी ओपन होगा। तो आप यहाँ से आर्टिकल लिखने का सारा काम कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं, पोस्ट, मीडिया, पेजेस, जैसा पीसी में दिखता है वैसा दिखता है। लेकिन वही है कि चीज़ें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड होंगी, छोटी-छोटी दिखाई देंगी। और पीसी में कैसा होता है कि हाँ सब चीज़ें दिख रही हैं, आपको बस क्लिक करना है वहाँ पर। इसमें कैसा है कि आपको ऐसे जाना है। अब चलिए एक और तरीका हो गया। अभी जो मैंने बताया था कि ऐप इंस्टॉल करने का, तो वर्डप्रेस का मैंने ऐप भी इंस्टॉल किया हुआ है। तो यहाँ पर वर्डप्रेस में जाते हैं, यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन दिख रहा है, एक तो लॉगिन दिख रहा है, एक तो sign up for WordPress dot com. अगर आपने आपको वर्डप्रेस डॉट कॉम पे blog नहीं बनाना है, आपको वर्डप्रेस डॉट ओ आर जी पे बनाना है, तो उसके लिए आपको जैसा मैंने प्रोसेस बताया था, होस्टिंग डोमेन लेने के बाद आप वर्डप्रेस डॉट ओ आर जी पे blog बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं लॉगिन पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन दिख रहा है, login with Google, login in by entering your site address. तो मैंने जैसा कि बताया कि आपको वर्डप्रेस डॉट कॉम वाले blog पे नहीं जाना है, वर्डप्रेस डॉट ओ आर जी वाले पे जाना है। तो login by entering your site address. अब जैसे यहाँ पर मैं अपने साइट का एड्रेस डालूंगा सतीश कुशवाहा डॉट कॉम, ठीक है, नेक्स्ट करता हूँ। अब यहाँ पर जो मैंने बताया था, जो डब्ल्यू पी डैश एडमिन के करने के बाद जो लॉगिन करने के लिए ऑप्शन देता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉगिन करने का ऑप्शन यहाँ पर भी आ रहा है। तो यूजर नेम पासवर्ड आपने जब आपने blog बनाया होगा तो उस समय आप यूजर नेम और पासवर्ड आपको मिलता है, तो उसी यूजर नेम पासवर्ड को यहाँ पे डालना है।
तो मैंने भी यहाँ पर यूज़र नेम पासवर्ड डाल के मैं इसको लॉगिन करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरी साइट यहाँ पर दिख रही है। आप चाहें तो और भी साइट यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं, जितनी भी आपकी वर्डप्रेस के साइट्स हैं यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल अभी इसी को कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको दिख जाती हैं, ब्लॉग पोस्ट दिख जाता है, मीडिया दिख जाता है। तो ब्लॉग पोस्ट पे जाते हैं और यहाँ पर आप यहाँ से अपना ब्लॉग पोस्ट वगैरह मैनेज कर सकते हैं, नया पोस्ट कर सकते हैं और जो भी हम करना चाहते हैं लाइक नॉर्मल चीज़ें, ब्लॉग लिखना और पोस्ट करना, वो चीज़ें हम कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर एडिट का ऑप्शन आ रहा है, साथ में अगर आपको नया ब्लॉग लिखना है तो इस, इस आइकॉन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप अपना ब्लॉग लिखना चालू कर सकते हैं। ऐड टाइटल करके आ रहा है, प्लस यहाँ पर देखिए जो भी चीज़ें आप यहाँ से ऐड करना चाहते हैं, heading, image, video, page break, separator. तो जिन लोगों को ये दुविधा थी कि हमारे पास कंप्यूटर नहीं है, Laptop Nahi Hai, तो हम कैसे कर सकते हैं, तो ये तरीका मैंने बता दिया। साथ ही साथ गूगल क्रोम का मैंने तरीका बता दिया, तो गूगल क्रोम के थ्रू भी आप कर सकते हैं, लेकिन आपको सेटअप करना पड़ सकता है। चलिए इसमें मैं कुछ और एक्स्ट्रा सुझाव देना चाहूँगा। जैसे जैसे आपको लगता है कि blogging आपको समझ में आती गई है, अब मुझे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, तो मैं आपको सुझाव दूंगा या तो आप एक टैबलेट ले लो, विंडोज़ टैबलेट ले लो जो विंडोज़ ओएस पे चलता हो, एंड्रॉयड ओएस वाला मत लेना, या फिर आप लैपटॉप ले लेना पच्चीस से तीस हज़ार के आसपास वाला। ब्रांड कौन सा आप लोगे, एसर के ब्रांड को मैं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा, एसर या एचपी, आप इन ब्रांड में आप जा सकते हो। क्योंकि मैंने एसर कुछ, जो मेरा पहला लैपटॉप था एसर का था, सात साल मैंने यूज़ किया, अभी भी वो ख़राब नहीं हुआ है, बस मैंने उसको रख दिया है। उसके बाद मैंने लेनोवो का लैपटॉप लिया था जो मुझे वैल्यू फॉर मनी नहीं लगा था। उसके बाद मैंने एसर प्रीडेटर हेलियोस 300 लिया है, जो वाकई में कमाल लैपटॉप है, वीडियो एडिटिंग के लिए भी काफ़ी सही है, लेकिन बैटरी वैटरी थोड़ा सा कम चलता है क्योंकि गेमिंग लैपटॉप है। तो आपको अगर आपको लगता है कि वीडियो एडिटिंग भी करनी है, यूट्यूब भी करना है और blogging भी करनी है, तो आप ऐसे लैपटॉप के साथ जाना जो गेमिंग लैपटॉप हो या फिर पीसी हो हाई कॉन्फ़िगरेशन वाला, जिसमें ग्राफिक कार्ड भी अच्छा खासा हो, रैम भी अच्छा हो। तो मैं कुछ लैपटॉप के मैं लिंक्स में नीचे डाल दूंगा, आप चाहे तो वहाँ से परचेस कर सकते हो। तो वहाँ से अगर आप परचेस करते हो तो मुझे थोड़ा सा सपोर्ट मिल सकता है, वो मेरा अफिलिएट लिंक है, ऑनेस्टली मैं आपको बता रहा हूँ। तो जिन भाइयों को भी ज़रूरत पड़ती है लैपटॉप की या फिर टैबलेट की, तो वो वहाँ से परचेस कर सकते हैं। तो फ़िलहाल मैंने ये तरीका बता दिया, आप मोबाइल से भी blogging कर सकते हो, लेकिन एक बार सेटअप करने के बाद, थीम वगैरह लगाने के बाद आपको सिर्फ आर्टिकल लिखने का जो प्रोसेस है आप अपने मोबाइल से कर सकते हो। इसके अलावा एक और आपको ऐप बताना चाहूँगा, सिंपल नोट एक ऐप है, सिंपल नोट या फिर एवर नोट, ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं जहां पर आप आर्टिकल्स लिख सकते हो ऑफलाइन, और जब आर्टिकल आपका पूरा हो जाए तो उसको यहाँ से कॉपी करके आप पेस्ट कर सकते हो अपने ब्लॉग पोस्ट में जाके और फिर उसको पब्लिश कर सकते हो। तो एक ऐप आप चाहें तो उसको भी डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों आई थिंक आपको वीडियो पसंद आया होगा, आपको कंप्लीटली आइडिया लग गया होगा कि आप mobile Se Blogging कंटिन्यू कैसे कर सकते हैं, कैसे नहीं कर सकते हैं। लेकिन मैं सुझाव देना चाहूँगा कि आप लैपटॉप या फिर एक टैबलेट लेके ही काम करें तो ज़्यादा इजीली आप काम कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो आज का पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर देना यार, और साथ ही साथ शेयर कर देना उन दोस्तों के साथ जो blogging करना चाहते हैं लेकिन उनके पास Laptop Nahi Hai, तो उनके साथ भी शेयर करो। और जो लोग पहली बार आ रहे हैं इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं यहाँ पर ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आता रहता हूँ और साथ में मैं इंस्पायरिंग लोगों का इंटरव्यूज़ भी करता हूँ जो अपने लाइफ में सक्सेसफुल हो चुके हैं या फिर काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और शानदार और इंस्पायरिंग वीडियो में। तब तक के लिए आप जहाँ भी रहो मचाते रहो।